हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr_Naresh_Chandnani स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel NK online learning में। आप देख रहे हैं online lecture series on engineering mathematics 1।
Hello students, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे volumes and surfaces of solids of revolution. तो इसे स्टार्ट करने से पहले हम ये जानेंगे कि ये SolidofRevolution क्या होता है। मान लीजिए कि ये दो कोऑर्डिनेट एक्सीस हैं आपके पास और ये कोई भी एक कर्व है जिसका इक्वेशन हमने y equal to F x लिख दिया है। अब कोई एक लाइन है, ये लाइन हमने ड्रॉ की है, ए बी लाइन से नाम दे देता हूं मैं। तो ये ए बी लाइन इस तरीके से है कि जो curve y equal to F x है, ये लाइन इस कर्व को इंटरसेक्ट नहीं करती है। इस केस में अगर इस कर्व को इस लाइन के चारों तरफ रोटेट किया जाए तो रोटेट करने पर हमें एक सॉलिड मिल जाएगा। ये देखिए, जैसे ये कर्व है और ये हमने इस तरीके से y axis के पैरेलल दो लाइंस ड्रॉ कर दी हैं, x equal to A and x equal to B। अब अगर ये कर्व लाइन AB के चारों तरफ रिवॉल्व करेगा तो हमारे पास एक सॉलिड बन जाएगा। ये जो सॉलिड होगा, इस सॉलिड को हम कहेंगे SolidofRevolution. अब ये SolidofRevolution किससे बना? ये तब बना जब कर्व ने लाइन AB के चारों तरफ रिवॉल्व किया, लाइन AB के चारों तरफ कर्व को घुमाया गया है। तो जो लाइन AB है इसे हम कह सकते हैं लाइन या फिर axis of revolution, axis of revolution. इसे इजी वे में समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए ये कोई भी एक साइड है किसी रेक्टेंगल PQRS की, ठीक है। PQRS क्या है? एक रेक्टेंगल है और इसकी एक साइड PS। अगर PS के चारों तरफ, PS के चारों तरफ इस रेक्टेंगल को घुमाया जाए तो आप इमेजिन कीजिए PQRS इस रेक्टेंगल को जब लाइन PS के चारों तरफ घुमाया जाएगा तो एक सिलेंडर जैसी शेप बनेगी, मतलब एक सिलेंडर बन जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जब एक रेक्टेंगल को किसी लाइन के अबाउट घुमाया जाता है, एक रेक्टेंगल को किसी लाइन के अबाउट जब घुमाया जाता है तो जो SolidofRevolution बनता है वो एक सिलेंडर होता है।
इसी तरह से आप ऐसे भी समझ सकते हैं, मान लीजिए ये मैंने एक सेमी सर्कल बनाया, ठीक है, A B C, A B C एक सेमी सर्कल है और इस सेमी सर्कल का जो लिमिटिंग डायामीटर है, सीमांत व्यास हिंदी में कह सकते हैं, सीमांत व्यास इसका ए सी है। तो जब इस डायामीटर ए सी के चारों तरफ इस आर्क को, इस सेमी सर्कल ए बी सी को घुमाया जाएगा तो आप इमेजिन कीजिए आपको एक स्फीयर मिल जाएगा, स्फीयर। तो हम कह सकते हैं कि sphere is a SolidofRevolution, मतलब स्फीयर एक ऐसा सॉलिड है जो कि किसी लाइन के अबाउट एक सेमी सर्कल के रिवॉल्यूशन से, सेमी सर्कल के घूमने से हमें मिलता है, ठीक है। अब आपके पास यहां पर जो ये curve y equal to F x था, इस कर्व को आपने एक्सिस ए बी के चारों तरफ जब रिवॉल्व किया, चारों तरफ जब घुमाया, तो ये जो आपको सॉलिड मिल गया, इसे मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। ये जो सॉलिड आपको मिलता है, इस सॉलिड का ये जो सरफेस एरिया होगा, इस सरफेस एरिया को हम कह सकते हैं SurfaceOf Solid of Revolution. बिल्कुल इसी तरीके से इस सॉलिड का जब आप वॉल्यूम निकालेंगे तो उस वॉल्यूम को आप कह सकते हैं volume of solid of revolution. अब इस वॉल्यूम को और इस सॉलिड के सरफेस को, surface of solid of revolution या फिर volume of solid of revolution को अगर हमें मैथमेटिकली निकालना हो तो हम किस तरह से प्रोसीड करेंगे, अब उसको हम समझेंगे। मान लेते हैं कि ये हमारे पास एक कर्व है, y equal to F x इस कर्व का इक्वेशन है, जो कि x equal to a and x equal to b, x equal to a and x equal to b lines से बाउंडेड है। कर्व को मैंने ए बी नाम दे दिया है। ये जो लाइन है जो कि y axis के पैरेलल है, ये x axis को किसी पॉइंट m पर काटती है और line x equal to b जो है ये x axis को n पर काटती है, ऐसा हमने मान लिया। अब ये जो कर्व है y equal to F x, मैंने ये माना है कि ये कर्व x axis के चारों तरफ रिवॉल्व करता है या x axis के चारों तरफ ये घूमता है। तो जब ये x axis के चारों तरफ घूमेगा तो कुछ इस तरह का सॉलिड हमें मिल जाएगा, इस तरह का एक सॉलिड हमें मिल जाता है। ठीक है, ए बी कर्व ने एक्स एक्सिस के चारों तरफ रिवॉल्यूशन किया या हिंदी में कहें परिक्रमण किया, तो हमारे पास इस तरह से एक सॉलिड मिल जाता है। देखने से आपको ये सॉलिड एक छिन्नक या एक फ्रस्टम की तरह नजर आ रहा होगा। तो अब ये जो SolidofRevolution है इसका हम वॉल्यूम निकालना चाहते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, हमने कर्व ए बी पर दो नेबरिंग पॉइंट्स, मतलब पास-पास के दो पॉइंट्स कंसीडर किए, P और Q। P और Q हमने दो पॉइंट्स कंसीडर कर लिए हैं और इस तरीके से कंसीडर किए हैं कि पॉइंट P के कोऑर्डिनेट्स xy हैं और पॉइंट Q के कोऑर्डिनेट्स x प्लस डेल्टा x और y प्लस डेल्टा y हो जाते हैं। अब हमने पॉइंट P से x एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, PR इसका नाम रख देता हूं, और इसी तरह मैंने Q से x एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जिसका नाम मैंने QS रख दिया। ठीक है, फिर मैंने P पॉइंट से QS लाइन पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। Q पॉइंट आपका यहां है कर्व के ऊपर, और P से हमने QS लाइन पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, इसे मैंने PL कह दिया। सिमिलरली पॉइंट Q से PR, जो PR लाइन है, PR लाइन को थोड़ा सा ऊपर की तरफ प्रोड्यूस कर देता हूं, ऊपर की तरफ बढ़ा देता हूं, और पॉइंट Q से RP लाइन पर हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया और इस पॉइंट को हमने कह दिया, इसका नाम मैं V रख देता हूं। ठीक है, V। तो अब हमारे पास सिचुएशन कुछ इस तरीके से है कि A Z W B A, ठीक है, A Z W B A जो है हमारा SolidofRevolution है। और ये SolidofRevolution किसकी वजह से बना, जब आपका ये जो पोर्शन है A M N B A, A M N B A इस पोर्शन ने जब एक्स एक्सिस के चारों तरफ रिवॉल्यूशन किया तब आपका complete solid A Z W B A बन जाता है। अब हमें ये जो SolidofRevolution है इसका वॉल्यूम निकालना है। तो पहले तो मैं ये मान लेता हूं कि मेरे पास जो यहां पर एक इनफाइनाइटेसिमल रीजन मैंने डिस्कस कर लिया है, मैंने एक यहां पर आर पी क्यू ले लिया है। इस पी क्यू की वजह से जो मेरे पास ये पोर्शन आ रहा है P R S Q, P R S Q, अगर मैं पी आर एस क्यू इस पोर्शन का वॉल्यूम निकाल लूं, ये एक अल्पांश वॉल्यूम है, मतलब इनफाइनाइटेसिमल वॉल्यूम है। पहले हम क्या करते हैं, पहले हम इस छोटे से टुकड़े का वॉल्यूम निकाल लेते हैं और फिर इसके लिए इंटीग्रेट कर लेंगे तो हमारे पास पूरे सॉलिड का वॉल्यूम आ जाएगा। अब इसे हम कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं कि volume of P L S R, P L S R, P L S R के रिवॉल्यूशन से जो टुकड़ा हमें मिलता है इसके वॉल्यूम को हम निकालते हैं। ये वॉल्यूम हो जाएगा pi Y square delta X. ये कैसे आया, आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये जो टुकड़ा है ये एक्चुअली एक रेक्टेंगल है। इस रेक्टेंगल के रिवॉल्यूशन से हमें एक सिलेंडर मिलता है। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, volume of cylinder is pi R square H, pi R square H, जहां आर रेडियस है और एच उसकी हाइट है। अब क्योंकि ये पोर्शन रिवॉल्यूशन कर रहा है तो ये आप इमेजिन कीजिए कि जब ये रेक्टेंगल घूमेगा एक्स एक्सिस के चारों तरफ तो पी आर, पी आर जिसे हमने वाई कहा है, क्यों? क्योंकि पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स देखिए क्या है, पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स है एक्स वाई, तो ये जो लंबाई पी आर है ये वाई के इक्वल है, ये सिलेंडर की रेडियस हो गई, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस नजर आ रही है आर एस, ये डिस्टेंस आर एस आपके सिलेंडर की हाइट का काम करेगी। आर एस की लंबाई कितनी है, डेल्टा एक्स। क्यों है delta X? Because point P के कोऑर्डिनेट्स एक्स कॉमा वाई है और पॉइंट क्यू के coordinates x plus delta X Y plus delta Y है, तो इसकी वजह से ये जो डिस्टेंस आर एस है ये डिस्टेंस डेल्टा एक्स हो गई, यानी कि सिलेंडर की हाइट डेल्टा एक्स हो जाती है। तो इसलिए जो volume of P L S R, P L S R, मैं पी एल एस आर लिखने से मेरा मतलब क्या है कि पी एल एस आर के रिवॉल्यूशन से जो सिलेंडर बना उसका वॉल्यूम, ना कि पी एल एस आर का वॉल्यूम।
So volume of SolidofRevolution by PLSR is pi y square delta x, and similarly volume of SolidofRevolution of VQSR, अब की बार हमने लिया है VQSR, जो कि इक्वल हो जाएगा pi y plus delta y whole square into delta x। ये क्यों हो गया? क्योंकि V से लेकर R तक या Q से लेकर S तक जो ऊंचाई है वो y plus delta y है, जबकि सिलेंडर की हाइट अभी भी उतनी ही है डेल्टा x। तो VQSR portion से रिवॉल्यूशन होने पर जो सॉलिड बना उस सॉलिड का वॉल्यूम है pi into y plus delta y whole square into delta x। अब volume of SolidofRevolution of PQSR, ये जो वॉल्यूम होगा इसकी वैल्यू इससे ज्यादा होगी लेकिन इससे कम होगी। मतलब हम ऐसा कह सकते हैं कि this volume, अगर मैंने इस वॉल्यूम को dV कह दिया है तो dV, ये dV जो है, या इसको मैं डेल्टा V लिख देता हूं, delta V, delta V lies between pi y square delta x and pi y plus delta y whole square delta x। यानी कि जो हमारा रिक्वायर्ड SolidofRevolution है उसका वॉल्यूम इसके और इसके बीच में लाई करेगा। अब इस इक्वेशन में मैं हर तरफ डेल्टा x से डिवाइड कर देता हूं तो मुझे मिलेगा pi y square less than delta y upon delta x less than pi y plus delta y whole square. अगर हम लिमिटिंग केस की बात करें, मींस जो आपका पॉइंट Q है अगर वो P की तरफ अप्रोच कर जाए, when point Q approaches to P then delta x tends to 0 and delta y also tends to 0। उस केस में डेल्टा x और डेल्टा y दोनों ही 0 की तरफ अप्रोच कर जाएंगे और आपको क्या मिलेगा, Pi y square is less than limit delta x tends to 0 del v upon del x less than pi y square. ठीक है, क्यों? बिकॉज डेल्टा y जीरो की तरफ अप्रोच करता है। इस क्वांटिटी को आप क्या लिख सकते हैं? इसे आप लिख सकते हैं dv upon dx। Limit delta x tends to zero, del v upon del x को आप लिख सकते हैं dv upon dx। तो ये क्वांटिटी पाई वाई स्क्वायर से ही छोटी है और उसी से बड़ी है, इट मींस ये पाई वाई स्क्वायर के इक्वल हो जाएगी। dv upon dx is equal to pi y square. तो अब जब हम कंप्लीट SolidofRevolution की बात करेंगे, मींस ए एम एन बी, ये जो पूरा टुकड़ा है, यानी कि आर्क ए बी ने जब इस एक्स एक्सिस के अबाउट रिवॉल्यूशन किया तो उस केस में एक्स की लिमिट्स ए से लेकर और बी तक हो गई। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो कंप्लीट वॉल्यूम है, हमारे SolidofRevolution का जो पूरा वॉल्यूम है, वो वॉल्यूम हम dv का इंटीग्रेशन करके निकाल सकते हैं, जहां dv, dv is the small volume, dv is the small volume of that portion which we have discussed. हमने जो यहां पर एक इनफाइनाइटेसिमल पोर्शन लिया है, अल्पांश क्षेत्रफल या अल्पांश टुकड़ा जो हमने लिया है, उसका वॉल्यूम पहले हमने निकाल दिया और x is equal to a से लेकर x is equal to b limits के बीच में हमने इस dv का इंटीग्रेशन कर दिया, जिससे कि कंप्लीट सॉलिड का वॉल्यूम हमें मिल जाएगा। और अब इस क्वांटिटी को आप कैसे निकालेंगे? This is equal to integral of pi y square dx from the limits x equal to a to x equal to b। क्या किया हमने? हमने dv की जगह पाई वाई स्क्वायर dx यहां पर सब्स्टिट्यूट कर दिया। तो इजीली हम ये देख सकते हैं कि जो SolidofRevolution बनता है उसका वॉल्यूम इक्वल होता है integral of pi y square dx between the limits x equal to a to x equal to b। तो ये आपके पास एक फॉर्मूला आ गया, v is equal to a to b pi y square dx। अभी हमने क्या किया था, जो हमारी एक्सिस ऑफ रिवॉल्यूशन है उसे हमने एक्स एक्सिस लिया है, बट हमेशा ये जरूरी नहीं है कि कर्व एक्स एक्सिस के चारों तरफ रिवॉल्व करे। हो सकता है कि जो एक्सिस ऑफ रिवॉल्यूशन है वो वाई एक्सिस हो। Axis of revolution is y axis then, तो अगर axis of revolution y axis है तब ये फॉर्मूला थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और वॉल्यूम के लिए हमारे पास होगा pi x square d y. X और y आपस में इंटरचेंज हो गए, v equal to integral pi x square d y, और जो लिमिट्स होंगी वो y की लिमिट्स होंगी, y इक्वल टू c से लेकर y इक्वल टू d तक। डायग्राम में आप इसको कैसे समझ सकते हैं, मान लीजिए आपका जो कर्व है वो कुछ इस तरीके से है, ये कर्व आपका है x equal to f of y, x is a function of y, curve आपका ये है। इस कर्व ने y axis के चारों तरफ जब रिवॉल्यूशन किया तो आपके पास कुछ इस तरीके का सिलेंडर बन गया और ये पूरा जो वॉल्यूम है, ये volume, this volume is equal to v equals integral c to d pi x square d y. ये आपके पास वॉल्यूम के लिए दो फॉर्मूलाज होते हैं। इसी केस में हमारे पास कुछ और भी फॉर्मूले हैं। Suppose if equation of curve is in parametric form, means parametric form क्या होती है, x is a function of t, y is also a function of t. X and y दोनों ही किसी तीसरे वेरिएबल t के फंक्शंस हैं, तो ये जो t है इसे हम पैरामीटर कह सकते हैं, और कर्व की इक्वेशन अगर इस तरीके से दी जाए तो इसे पैरामीट्रिक इक्वेशन या पैरामीट्रिक फॉर्म कहा जाता है। इस केस में वॉल्यूम निकालने के लिए फॉर्मूला किस तरह से होगा, मैं ये कंसीडर कर लेता हूं कि कर्व का रिवॉल्यूशन एक्स एक्सिस के अबाउट हो रहा है, यानी कि लाइन ऑफ रिवॉल्यूशन या axis of revolution x axis है। तो उस केस में अभी-अभी हमने पढ़ा कि वॉल्यूम निकालने के लिए फॉर्मूला होगा integral a to b pi y square dx. अब ये लिमिट्स जो हैं ये x के लिए हैं, तो आपको क्या करना होगा, इन सभी को t के टर्म्स में कन्वर्ट करना होगा। पाई वाई स्क्वायर की जगह आप लिखेंगे five t square dx. dx means आपको यहां पर ये जो x है t का फंक्शन है, इसका t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना होगा। आप dx की जगह लिख सकते हैं dx upon dt into dt। पहले तो dx की जगह आप लिख सकते हैं dx upon dt into dt, और फिर ये जो dx upon dt है इसकी वैल्यू निकालने के लिए आपको इस फंक्शन का t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना होगा। लिमिट्स दी गई लिमिट्स x के लिए हैं, आपको यहां पर सब्स्टिट्यूट करके उनके लिए t की लिमिट्स पता करनी होंगी। तो मैं ये मान लेता हूं फिलहाल कि t की लिमिट्स t1 एंड t2 हैं। हम अभी एक एग्जाम्पल करेंगे तो उससे हमें ये प्रोसीजर क्लियर हो जाएगा। और सिमिलरली अगर लाइन ऑफ रिवॉल्यूशन या axis of revolution y axis है तो हमारा फॉर्मूला कैसे चेंज हो जाएगा। C और d y के लिमिट्स हैं, इस फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करके पहले आपको t की लिमिट्स पता करनी होंगी। हमने मान लिया कि t की लिमिट्स t3 से लेकर t4 तक है। पाई x, x की जगह आप लिखेंगे function of t, dy, dy की जगह आप लिखेंगे dy upon dt into dt, और फिर dy upon dt निकालने के लिए आपको इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन t के रिस्पेक्ट में करना है। अब मान लीजिए कि कर्व का इक्वेशन पोलर फॉर्म में है, इन पोलर फॉर्म, फिर यहां पर भी दो केसेस हैं। Axis of revolution x axis हो सकती है, यानी कि initial line theta equal to zero, या फिर axis of revolution y axis हो सकती है, जैसे theta equal to pi by two line कहते हैं। फर्स्ट केस में when axis of revolution is the initial line means x axis, तो volume v is equal to pi pi y square dx है। आप जानते हैं y की जगह लिखना होगा r sin थीटा, क्योंकि हम पोलर कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। dx, तो आप इसे dx upon d theta into d theta लिख सकते हैं, dx upon d theta into d theta. फिर x की जगह आप लिख सकते हैं r cos थीटा, ये नीचे d थीटा आ गया मल्टीप्लाइड विद d थीटा। अब क्योंकि ये कंप्लीट इंटीग्रेशन थीटा के रिस्पेक्ट में होगा तो थीटा की लिमिट्स अल्फा एंड बीटा हमने यूज कर ली है। जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा two upon three pi r cube sine theta d theta alpha to beta, and when Axis of revolution is line theta equal to pi by two, यानी कि वाई एक्सिस, तब वॉल्यूम आपको मिल जाएगा। इसी प्रोसीजर को आप रिपीट करेंगे तो आपको वॉल्यूम मिल जाएगा two by three pi alpha to beta r cube cos theta d theta. तो ये आपके पास डिफरेंट फॉर्मूलाज हैं। एक केस इसमें अभी और बचता है, उसे भी हम डिस्कस कर सकते हैं। Suppose axis of revolution x axis नहीं है, when axis of revolution is a line parallel to x axis, मान लीजिए कि ये कोऑर्डिनेट एक्सिस हैं, ये कोई लाइन है जिसका इक्वेशन हमने मान लिया है y equals to k, y equal to k, this is a line parallel to x axis, x axis के पैरेलल एक लाइन है और यहां कोई कर्व है, ये curve y equal to f x, इसका इक्वेशन हमने मान लिया। अब अगर ये curve line y equal to k के चारों तरफ रोटेट करता है तो कुछ इस तरह की सिचुएशन बन जाएगी। ये देखिए, ये आपके पास एक फ्रस्टम बन जाता है। तो ये जो वॉल्यूम होगा this is equal to pi y square की जगह हम ले लेंगे y minus k whole square into d x, x के लिमिट्स a से लेकर b तक। And similarly when axis of revolution is a line parallel to y axis, मान लीजिए कि y axis के चारों तरफ रिवॉल्यूशन ना होके उसके पैरेलल किसी लाइन के चारों तरफ रिवॉल्यूशन हो रहा है। ये दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस हैं, ये कोई लाइन है, ये लाइन हमारी है x equal to h, x equal to h मैंने कोई लाइन y axis के पैरेलल कंसीडर कर ली है। ये हमारा कर्व है, तो ये कर्व जब इस लाइन के अबाउट रिवॉल्व करेगा तो कुछ इस तरह का सॉलिड हमें मिल जाएगा।
और इस सॉलिड का वॉल्यूम हो जाएगा integral pi x minus h whole square d y, limits c से लेकर d तक। ये जो लिमिट्स हैं c to d, ये y की लिमिट्स हैं और वॉल्यूम निकालने के लिए फॉर्मूला है pi into x minus h whole square d y. तो इस तरह से आपके पास डिफरेंट केसेस हैं। अगर आपकी axis of revolution x axis है या y axis है या x axis के पैरेलल कोई लाइन है या y axis के पैरेलल कोई लाइन है, तो डिफरेंट केसेस में हम डिफरेंट फॉर्मूला अप्लाई करके उस SolidofRevolution का वॉल्यूम इजीली निकाल सकते हैं। अभी हमने जो थ्योरी डिस्कस की है उसे हम कुछ सिंपल एग्जांपल्स के हेल्प से समझेंगे। तो मैंने यहां पर एक छोटा सा एग्जांपल लिया है, find the volume of SolidofRevolution the curve y square equal to x cube plus five x between the lines x equal to 2 and x equal to 4 about x axis. Means ये एक कर्व है y square equal to x cube plus five x जो कि x axis के चारों तरफ घुमाया जाता है और x equal to 2, x equal to 4 दो लाइंस हैं y axis के पैरेलल जो इस कर्व को बाउंड करती हैं। तो अब इससे जो SolidofRevolution बनेगा उसका वॉल्यूम हमें निकालना है। तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, v is equal to integral pi y square dx from a to b। इस फॉर्मूला में आपको केवल ये वैल्यूज सब्सटीट्यूट करनी है। V is equal to pi 2 to 4 x cube plus five x, integrate करेंगे। सिंपल इंटीग्रेशन बेस्ड क्वेश्चन है ये। लिमिट्स रख देंगे, 4 पावर 4 अपॉन 4, तो आपको 4 का क्यूब मिल जाएगा 64 plus 5 into sixteen upon two minus 2 power 4 यानी कि 16, 16 upon 4, 4 minus 5 into 2 square 20 upon 2 that is 10। 64 plus 40 minus 14, तो ये आपको मिल जाता है 90 पाई। मींस दिए गए कर्व के रिवॉल्यूशन से जो सॉलिड बनेगा उसका वॉल्यूम है 90 पाई। एक और एग्जांपल हम डिस्कस करते हैं। Find the volume of a sphere of radius r. एक स्फीयर है जिसकी रेडियस r है, उसका वॉल्यूम हमें निकालना है। अब जूनियर क्लासेस से हम पढ़ते आए हैं कि अगर किसी भी स्फीयर का रेडियस r है तो उसका वॉल्यूम four upon three pi r cube होता है। इस कॉन्सेप्ट को हम SolidofRevolution के मेथड से समझेंगे। तो जैसा कि हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था कि एक स्फीयर कब बनेगा, एक स्फीयर तब बनेगा जब आप एक सेमी सर्कल को एक्स एक्सिस के अबाउट या वाई एक्सिस के अबाउट आप रिवॉल्व करें। तो मैंने यहां पर एक सेमी सर्कल ले लिया जिसकी रेडियस r है। मैंने इसका सेंटर एक्स एक्सिस के किसी पॉइंट पर ले लिया। हम चाहें तो यही सेंटर हम ओरिजिन पर भी ले सकते हैं। अगर हम ओरिजिन पे लेंगे तो उस केस में सिचुएशन क्या होगी, मान लीजिए ये ओरिजिन पे सेंटर है और इस तरीके से हमने एक सेमी सर्कल ले लिया जिसकी रेडियस r है। ओरिजिन इस सेमी सर्कल का सेंटर है और हमने सेमी सर्कल की इक्वेशन ले ली है x square plus y square equal to r square. Point A के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे r comma zero और सिमिलरली सेमी सर्कल का जो दूसरा सिरा है b, उसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे माइनस आर कॉमा जीरो। अब ये जो बाउंड्री है बी ए, इसे एक्स एक्सिस के चारों तरफ जब आप घुमाएंगे तो आपको एक स्फीयर मिल जाएगा और पिछले फॉर्मूला के अकॉर्डिंग इस स्फीयर का वॉल्यूम हो जाएगा pi y square dx. Limits क्या होंगी, x की लिमिट्स आप रख सकते हैं माइनस are से लेकर आर तक, क्योंकि b से लेकर a तक जो पोर्शन है यहां पर x की वैल्यूज माइनस आर और प्लस आर है, माइनस आर टू आर। ये लिमिट्स हमने x के लिए यूज की हैं। x के लिए ये जो फंक्शन है ये एक इवन फंक्शन है, तो हम ऐसा भी कर सकते हैं इंटीग्रल को डबल कर दें और लिमिट को जीरो से लेकर आर तक यूज कर लें।
सेमी सर्कल की इक्वेशन से आपको y स्क्वायर मिल जाएगा r square minus x square. Integrate करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो आपको मिलेगा x r square minus x cube upon three zero to r. Limits put करेंगे, x की जगह r रख देंगे, r cube minus r cube upon three, और सिंप्लीफाई करने पर आपको four pi r cube upon three मिल जाएगा, जो कि जूनियर क्लासेस से ही आप जानते हैं कि volume of sphere of radius r होता है। एक और एग्जाम्पल हम डिस्कस कर रहे हैं। Find the volume of solid of revolution of the curve x power two by three plus y power two by three equal to a power two by three. ये एक एस्ट्रॉइड का इक्वेशन है और कार्टेशियन फॉर्म में लिखे हुए इस इक्वेशन को हम पैरामीट्रिक फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो एस्ट्रॉइड का पैरामीट्रिक इक्वेशन होता है x equal to a cos cube t and y equal to a sin cube t। ये एक एस्ट्रॉइड है जिसे x axis के अबाउट रिवॉल्व किया जा रहा है, तो बनने वाले सॉलिड का वॉल्यूम हम निकालना चाहते हैं। यह एस्ट्रॉइड इस तरह से बनता है, चारों डायरेक्शंस में ये सिमेट्रिक है, A B A dash B dash, O से लेकर A तक, O से लेकर A डैश तक, O से लेकर B तक और O से लेकर B डैश तक, ये सभी लंबाइयां A के इक्वल होती हैं। अब हम इसको पैरामीट्रिक इक्वेशन के मेथड से सॉल्व करना चाहेंगे। एक्स एक्सिस के अबाउट कर्व का रिवॉल्यूशन हो रहा है, तो आप वॉल्यूम का कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे? V is equal to integral pi y square dx। X की लिमिट्स a से लेकर b तक हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि पैरामीट्रिक के केस में इस dx की जगह हम लिख सकते हैं dx upon dt into dt। ठीक है, पैरामीट्रिक में कन्वर्ट करेंगे हम, पाई कांस्टेंट है मैंने बाहर ले लिया, y square, y is equal to a sine cube t, तो y स्क्वायर हो जाएगा a square sine power six t। dx upon dt, x, x है आपका a cos cube t, इसका t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर देंगे तो आपको मिल जाएगा a into minus three cos square t sine t d t. ये आपका dx upon dt का वैल्यू है minus three cos square t into sine t. dt हमने लगा दिया है। अब लिमिट्स, ये x की लिमिट्स हैं, मींस हमारे इस क्वेश्चन में x की लिमिट्स जीरो से लेकर a तक होंगी। अगर x की लिमिट्स जीरो से a तक हैं, मैं यहां चेंज कर देता हूं, पहले मैंने फॉर्मूला लिखा था a to b, मैं अब ओरिजिनल लिमिट्स लिख देता हूं zero to a। Zero to a किसकी लिमिट्स हैं? X की लिमिट्स हैं। हमें क्या चाहिए? T की लिमिट्स चाहिए। When x equal to zero then x आपका है a cos cube t, तो आप कह सकते हैं कि a cos cube t zero के इक्वल हो गया, मींस cos t zero के इक्वल हो गया और t पाई बाय टू हो गया। When x is equal to a then a cos cube t is equal to a, means cos cube t equal to one या फिर cos t equal to one, t is equal to zero। T की लिमिट्स पाई बाय टू से लेकर जीरो तक हो जाएंगी। T की लिमिट्स पाई बाय टू से लेकर जीरो तक। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे, minus three a cube minus three a cube pi, constants हैं बाहर ले लिए, पाई बाय टू से लेकर जीरो तक लिमिट्स हो गई, sine t power seven into cos square t d t, sine t power seven into cos square t d t. अब देखिए बाहर माइनस का साइन है और छोटी लिमिट ऊपर है, बड़ी लिमिट नीचे है। आप चाहें तो इन लिमिट्स को इंटरचेंज कर सकते हैं। उस केस में आपको ये मिल जाएगा zero to pi by two limits हो गई, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, three a cube pi sine t power seven cos t square d t. इसे गामा फंक्शन की हेल्प से सिंप्लीफाई करेंगे, आपको मिलेगा three a cube pi gamma seven plus one upon two यानी कि eight upon two gamma four into gamma two plus one three upon two, तो gamma three upon two divided by two Gamma seven plus two plus two upon two, यानी कि गामा इलेवन अपॉन टू, जिससे सॉल्व करने पर आपको मिलेगा three pi a cube upon two multiplied by gamma four. Gamma four factorial three के इक्वल होता है, यानी कि सिक्स। गामा थ्री बाय टू को मैंने सिंप्लीफाई नहीं किया है, upon gamma eleven by two. Gamma eleven by two को हम लिख सकते हैं nine by two, seven by two, five by two, three by two, gamma three by two. Gamma three by two से गामा थ्री बाय टू कैंसिल होगा, ये हो गया सिक्सटीन। आप लिख सकते हैं three pi a cube into six into sixteen upon two into nine seven five three. थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, ये थ्री से थ्री आप कैंसिल कर सकते हैं, टू से सिक्स थ्री टाइम्स कैंसिल कर सकते हैं, थ्री से नाइन थ्री टाइम्स कैंसिल कर सकते हैं, तो आपके पास आ जाएगा sixteen pi a cube upon one hundred five. ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। Hence complete volume of the solid. देखिए हमने क्या कंसीडर किया था, हमने कंसीडर किया था O से लेकर A तक, मींस हमने एस्टेरॉइड का एक पार्ट कंसीडर किया है सिमेट्री के कारण, लेकिन जो रिवॉल्यूशन है वो इस पूरे A dash से लेकर A तक के पार्ट का हो रहा है, तो इस पूरे रिवॉल्यूशन की वजह से जो एस्टेरॉइड बना उस एस्टेरॉइड का वॉल्यूम इस वॉल्यूम के डबल के इक्वल होगा और फाइनली आपको मिल जाएगा two times sixteen pi a cube upon one hundred five, that is thirty two pi a cube upon one hundred five. अब हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं पोलर फॉर्म में। Find the volume of solid generated by revolving the cardioid r equal to a into one plus cos theta about initial line. सबसे पहले हम इस कार्डियोइड को ड्रॉ कर लेंगे।
पिछली कुछ क्लासेस में हम डिस्कस कर चुके हैं कि कार्डियोइड किस तरह से ड्रॉ किया जाता है, तो मैं इसका कर्व बनाता हूं इस तरह से। ये कार्डियोइड जो है इनिशियल लाइन के अबाउट सिमेट्रिक है, जैसा इनिशियल लाइन के ऊपर बनेगा बिल्कुल वैसा ही नीचे बनेगा। ये जो लेंथ है जहां पर कार्डियोइड एक्स एक्सिस को काटता है, ये लेंथ 2a के इक्वल होगी। कैसे मिलती है? पॉइंट ए के लिए थीटा इक्वल टू 0 है, cos 0 1, 1 plus 1 2, so r is equal to 2a, means origin से लेकर या पोल से लेकर ए तक की लंबाई 2a हो गई। अब हमें इस कार्डियोइड का, पूरे कार्डियोइड का वॉल्यूम निकालना है, तो वॉल्यूम इज इक्वल टू या volume of SolidofRevolution is equal to two upon three pi r cube sine theta d theta. Theta की लिमिट्स, ये जो रिवोल्यूशन है ये कंप्लीट 0 से पाई तक हो रहा है। जब आप यहां पर थीटा की वैल्यू पाई रखते हैं, cos pi minus one, one minus one zero, means उस केस में आपको कार्डियोइड की ये वाली ब्रांच मिल जाती है। तो आपने इसका वॉल्यूम निकालने के लिए 0 टू पाई थीटा की लिमिट्स ले ली, r cube sine theta d theta, ये फॉर्मूला आपने अप्लाई किया। Now this is equal to two upon three pi 0 to pi r cube, r cube की जगह आप लिखेंगे a 1 plus cos theta whole cube sine theta d theta. इस इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए आप क्या करेंगे, आप 1 प्लस कॉस थीटा को टी अज्यूम कर सकते हैं, minus sine theta d theta equal to d t. When theta equal to 0 then t is equal to 2, and when theta equal to pi then t is equal to 0. तो आपके पास t की लिमिट्स हो गई हैं 2 से लेकर 0 तक। देखिए जब थीटा 0 था तब t की वैल्यू 2 है, तो 2 लोअर लिमिट में आएगा, और जब थीटा पाई है तब t इक्वल टू 0 है, तो t की लिमिट्स 2 से 0 तक। A, a cube आएगा यहां पर, a cube T cube sine theta d theta. Sine theta d theta की जगह आप क्या लिखेंगे, minus D T. Minus sign को एडजस्ट करने के लिए लिमिट्स को उल्टा कर सकते हैं, जीरो से टू तक। ए क्यूब कांस्टेंट है, बाहर लिख सकते हैं T cube d T. T cube का integration T power four upon four, zero to two. इसे आपने सिंप्लीफाई किया, two power four that is sixteen upon four, four times cancel हुआ, आपको मिल जाता है eight pi a cube upon three. अब क्योंकि हमने लिमिट्स जीरो से पाई तक ली हैं, it means हमने ऊपर वाले पोर्शन का वॉल्यूम निकाल लिया है। अब यही पोर्शन जब रिवॉल्व करेगा तो हमें कंप्लीट वॉल्यूम मिल जाएगा eight pi a cube upon three. एक और एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे। इस एग्जाम्पल में क्या नई बात है, आप देख सकते हैं कि यहां पर हमने पूछा है find the volume of the solid generated by the revolution of the curve this about its asymptote. Asymptote के बारे में हम पिछली क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। जब मैं इस कर्व को ड्रॉ करूंगा तो आप देखेंगे कि इस कर्व की जो एसिम्प्टोट है वो ना तो एक्स एक्सिस है और ना ही वाई एक्सिस है, बल्कि वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन है। तो it means इस क्वेश्चन में जो एक्सिस ऑफ रिवॉल्यूशन है वो वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन है। पहले हम इस कर्व को ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले तो हम ये जानें कि इस कर्व की एसिम्प्टोट हमने कैसे निकाली। तो जैसा कि हमने पिछली क्लासेस में डिस्कस किया था, किसी भी इक्वेशन में एक्स एक्सिस के पैरेलल एसिम्प्टोट पता करने के लिए एक्स की हाईएस्ट पावर का कोफिशिएंट निकाल के उसे जीरो के इक्वल करेंगे। यहां पर एक्स की हाईएस्ट पावर वन है, जिसका coefficient minus y square minus a square हो जाएगा। जब आप इस ए स्क्वायर एक्स को लेफ्ट में ट्रांसफर करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus x y square minus a square x. तो एक्स का कोफिशिएंट हो गया minus y square minus a square. जब आप इसे जीरो के इक्वल रखेंगे तो आपको मिल जाएगा y square equal to minus a square, जो कि रियल क्वांटिटी नहीं देगा, आपको इमेजिनरी वैल्यूज देगा।
y equal to plus minus a iota, यानी कि x axis के पैरेलल कोई रियल लाइन या रियल एसिम्प्टोट नहीं है, ये इमेजिनरी है, इसे हम कंसीडर नहीं करेंगे। फिर asymptote parallel to y axis, asymptote parallel to y axis, इसके लिए क्या करेंगे, जो y की हाईएस्ट पावर है उसके कोफिशिएंट को जीरो के इक्वल करेंगे। Y की हाईएस्ट पावर टू है जिसका कोफिशिएंट a minus x, तो a minus x को जब आप जीरो के इक्वल रखेंगे तो आपको मिल जाएगा x equal to a। इसका मतलब हमारे कर्व की एसिम्प्टोट है x equal to a। x equal to a line कुछ इस तरह से बनेगी y axis के पैरेलल। अब अगर ये लाइन हमारे कर्व की एसिम्प्टोट है, it means curve इस लाइन की तरफ अप्रोच करेगा और इनफाइनाइट पर जाकर इसको टच करने की कोशिश करेगा। तो इस तरह से ये कर्व ड्रॉ होता है और ये जो line x equal to a है इसी के अराउंड, इसी के चारों तरफ कर्व का रिवॉल्यूशन होगा। तो जब इस लाइन के अबाउट कर्व का रिवॉल्यूशन होगा तो कुछ ऐसी सिचुएशन बनेगी और ये आपका SolidofRevolution बन जाएगा। ये आपका SolidofRevolution है जिसका वॉल्यूम आपको पता करना है। रिक्वायर्ड वॉल्यूम, जब हमने थ्योरी डिस्कस की थी उस थ्योरी में जो बिल्कुल लास्ट फॉर्मूला हमने पढ़ा वो था pi integral of x minus h, वहां था x minus h क्योंकि y axis के parallel line x equal to h थी, जबकि यहां asymptote x equal to a है। तो इक्वेशन आप ले लेंगे x minus a whole square dy। y की लिमिट्स क्या लेंगे, y की लिमिट्स, अब आप देखेंगे कि ये जो कर्व है ये नीचे या ऊपर दोनों ही डायरेक्शंस में इनफाइनाइट तक जा रहा है, तो आप यहां पर y की लिमिट्स माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट यूज करेंगे। Y के रिस्पेक्ट में ये फंक्शन इवन है, इसलिए लिमिट्स को जीरो टू इंफिनिटी लेंगे, इंटीग्रल का डबल कर देंगे। X minus a whole square है, आप चाहें तो इसे a minus x whole square लिख सकते हैं। ऐसा हमने क्यों किया? Because a minus x की वैल्यू इक्वेशन ऑफ कर्व से मैं डायरेक्टली निकाल सकता हूं, तो मैंने मेरी सुविधा के लिए ऐसा किया है, a minus x whole square d y. या फिर इसको थोड़ा और इजी वे में सॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इस कर्व की इक्वेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें। A minus y, a minus x into y square equal to a square x. इससे ओपन करने से आपको मिल जाएगा a y square minus x y square equal to a square x, या फिर a y square equal to a square plus y square into x, जिससे आपको मिल जाएगा x is equal to a y square upon a square plus y square. ये जो हमने x की वैल्यू निकाली है इसे इंटीग्रल में मैं यूज कर लूंगा। Two pi zero to infinity a minus x, x की जगह मुझे मिल गया है a y square upon a square plus y square whole square d y. A common आ जाएगा, a का स्क्वायर बाहर निकाल सकता हूं मैं, two pi a square zero to infinity one minus y square, जिसे मैं लिख सकता हूं इस तरह से। ठीक है, बहुत ही इजी सिंप्लीफिकेशन है। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, a square power two, a power four और ए स्क्वायर पहले से बाहर है तो ए की टोटल पावर हो गई सिक्स, और हमारे पास रह गया d y upon a square plus y square whole square zero to infinity. इस इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए आप एक सब्सटीट्यूशन करेंगे। मान लीजिए, यहां लिख देता हूं मैं, मान लीजिए y is equal to a tan theta, तो dy is equal to a sec square theta d theta आप यूज कर सकते हैं। Dy is a sec square theta d theta, नीचे हो जाएगा a square plus y square means a square tan square, a square tan square theta whole square. Limits, जब आप y की वैल्यू जीरो रखेंगे तो tan थीटा जीरो हो जाएगा, यानी कि थीटा जीरो हो जाएगा, और जब y की जगह इनफाइनाइट रखेंगे तो tan theta equal to infinity, यानी कि theta equal to pi by two. थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे, two pi a power seven zero to pi by two sec square theta d theta, a square common ले लेंगे, फिर से उस पर स्क्वायर लग जाएगा ए पावर फोर, तो यहां ए क्यूब रह जाएगा, नीचे होगा one plus tan square theta यानी कि sec square theta, sec square into sec square whole square that is sec power four, sec theta power four, जो कि आगे सिंप्लीफाई होकर के आपको दे देगा two pi a cube zero to pi by two cos square theta d theta. Cos square theta को इंटीग्रेट करने के लिए आप क्या करेंगे, आप चाहें तो गामा फंक्शन यूज कर सकते हैं, और या फिर आप टू कॉस स्क्वायर थीटा को आप लिख सकते हैं one plus cos two theta d theta. आगे इसको इंटीग्रेट करेंगे, pi a cube theta plus sine two theta upon two, zero to pi by two. Limits रखेंगे, थीटा की जगह पाई बाय टू रखेंगे, यहां पर जब आप पाई बाय टू रखेंगे तो sine two pi by two यानी कि साइन पाई जो कि जीरो हो जाएगा, और फाइनली आपको मिल गया pi square a cube upon two. ये आपके SolidofRevolution का रिक्वायर्ड वॉल्यूम हो गया, pi square a cube upon two.